अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं indrop D injection के बारे में। इसकी जो मुकम्मल डिटेल है वो मैं इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करूंगा, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है। दोस्तों indrop d की फार्मूलेशन की बात करें तो इसमें बेसिकली vitamin d3 जिसको cholecalciferol भी कहते हैं शामिल होता है। अगर इसकी कंपोजिशन की बात करें तो एक एम एल का जो एम्प्यूल है उसमें cholecalciferol यानी vitamin D three five M G जो कि टू लाख इंटरनेशनल यूनिट्स के इक्वल बनता है, इसमें मौजूद होता है। दोस्तों पहले हम एक सवाल का जवाब जान लेते हैं कि हमें indrop D injection क्यों यूज़ करना चाहिए। तो इसका आंसर ये है कि indrop d यानी cholecalciferol इंजेक्शन जो है दोस्तों हमें vitamin D deficiency होने से बचाता है और उसके इलाज में भी इस्तेमाल किया जाता है। vitamin D deficiency जो कि दर्ज ज़ैल डिसऑर्डर की वजह से हो जाती है। दोस्तों उन जो डिसऑर्डर में नंबर वन पे आ जाता है बोन हेल्थ एंड रिकेट्स, यानी ये हड्डियों को सेहतमंद बनाता है और रिकेट्स से बचाता है और हड्डियों की मुख्तलिफ जो डिजीज़ेज़ हैं उनसे बचाता है, जैसे कि osteoporosis, osteomalacia, rickets and softening and weakness of bones. इनमें जो है ये बहुत कारआमद साबित होता है। दोस्तों नंबर टू पे आ जाता है मसल वीकनेस एंड पेन। बड़ी उम्र के जो अफराद हैं जब पचास से अस्सी साल की उम्र में पहुंचते हैं तो उन्हें अक्सर जो है वो नी एंड हिप पेन हो जाता है, मतलब कूल्हे और घुटने में जो है वो दर्द हो जाता है vitamin D deficiency की वजह से, तो उनके लिए ये बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होता है। नंबर थ्री पे आ जाता है दोस्तों कैंसर। और vitamin D deficiency जो है वो कैंसर का रिस्क बढ़ा देती है, जैसे कि मुख्तलिफ कैंसर होते हैं, breast cancer, ovarian cancer, colorectal, lung and prostate cancer, इनका रिस्क vitamin D deficiency की वजह से बढ़ सकता है। दोस्तों नंबर फोर पे आ जाता है poor cardiovascular health. Vitamin D deficiency जो है वो हाई ब्लड प्रेशर के रिस्क को बढ़ा देती है। इसके अलावा जो है ये कोलेस्ट्रॉल को एलिवेट करती है और पेरिफेरली जो ब्लड वेसल डिसऑर्डर होते हैं उनमें जो है वो अहम रोल अदा करती है। दोस्तों नंबर फाइव पे आ जाता है डिप्रेशन। डिप्रेशन में किस तरह vitamin d जो है वो रोल अदा करता है। दोस्तों vitamin d जो है हमारे दिमाग में कुछ अच्छे अच्छा फील करवाने वाले न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं, जैसा कि डोपामीन और इसके अलावा जो है सेरोटोनिन, ये उनकी कमी वाक़ होने से बचाता है। तो इस वजह से जो ये है अगर आपको vitamin D deficiency हो गई है तो फिर आपको डिप्रेशन भी हो सकती है। दोस्तों नंबर छः पे आ जाता है डायबिटीज़। डायबिटीज़ में vitamin d का क्या रोल है? दोस्तों vitamin d जो है वो रेगुलेट करता है पैराथायराइड हार्मोन जिन्हें पीटीएच कहते हैं और इंसुलिन की सक्रेशन में अहम किरदार अदा करता है और इसके नतीजा में जो है डायबिटीज़ में यानी शुगर में बीटा सेल जो है मेंटेन रहते हैं।
दोस्तों नंबर सेवन पे आ जाता है pregnancy and breast feeding. Pregnancy and breast feeding में भी इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। अगर प्रेगनेंसी के दौरान या फिर ब्रेस्ट फीडिंग मदर को जो है vitamin D deficiency होगी तो वो बच्चे के लिए नुकसानदेह है। तो इस वजह से अगर ज़रूरत हो तो फिर pregnancy and breast feeding mother में भी जो है वो indrop D injection use करवाया जा सकता है। दोस्तों नंबर पे एट पे आ जाता है इम्यूनिटी। vitamin D जो है हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट अप करता है। इस तरह से जो है हम मल्टीपल इन्फेक्शन से बच सकते हैं। दोस्तों ये थे कुछ इसके यूजेस। दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं इसके कुछ एडवर्स रिएक्शन के बारे में। अगर आप ज़्यादा vitamin D यूज़ करेंगे तो उससे जो है ओवर टॉक्सिसिटी हो सकती है। ओवर टॉक्सिसिटी हो जाएगी तो फिर आपको हाइपर फास्फेटीमिया यानी कि ब्लड में फास्फेट का लेवल ज़्यादा हो सकता है, हाइपर कैलीमिया ब्लड में कैल्शियम का लेवल ज़्यादा हो सकता है। इसके नतीजा में जो है वो आपके यूरिन में भी जो है कैल्शियम का लेवल शो होगा। और इसके अलावा जो है आपको रीनल एंड सीवी डैमेज भी हो सकता है, यानी कि गुर्दों पे इफेक्ट पड़ सकता है। और उसके अलावा जो है कार्डियोवैस्कुलर डैमेज भी हो सकता है। ये कुछ इसके साइड इफेक्ट थे। दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं कंट्रा इंडिकेशन के बारे में, यानी कौन से मरीज़ जो हैं इस मेडिसिन को यूज़ ना करें। तो दोस्तों अगर किसी को हाइपर सेंसिटिविटी का इशू हो इस साल्ट से तो वो इस मेडिसिन को यूज़ ना करें। और उसके अलावा अगर पहले ही किसी में हाइपर कैलीमिया, हाइपर कैल्सीयूरिया और कैल्शियम लिथियासिस हो, यानी पहले उसमें कैल्शियम का लेवल ज़्यादा हो या फिर vitamin d का लेवल ज़्यादा हो तो वो भी इसको यूज़ ना करें। और उसके अलावा जो है अगर किसी को रीनल डिसफंक्शन हो, यानी उसके गुर्दे काम कर ना कर रहे हों या फिर किडनी फेलियर हो, उसका गुर्दा फेल हो चुका हो, तो वो भी इस मेडिसिन को यूज़ ना करें। दोस्तों बात करते हैं इसकी डोजेज की। तो इसकी जो डोज है वो पेशेंट की age, weight and condition wise recommend की जाती है। अगर आप डोज के बारे में जानना चाहते हैं तो अपने करीबी डॉक्टर से कंसल्ट करें या हमसे कांटेक्ट करें, हम इंशाल्लाह आपको गाइड कर देंगे। बात कर लेते हैं इसकी ओवरडोज़ की सिम्टम्स की। तो दोस्तों इसकी जो ओवरडोज़ अगर बंदा ले ले तो उसमें जो है पेशेंट को फटीग यानी थकावट हो सकती है, मसल पेन पट्ठों का दर्द हो सकता है, नोजिया मतली हो सकती है, ड्राई स्किन जिल्द जो है खुश्क हो सकती है और इसके अलावा जो है इचिंग यानी जिल्द पे हार्श वगैरह हो सकती है। दोस्तों बात कर लेते हैं इसके ड्रग इंटरेक्शन की, यानी कौन सी ड्रग्स के साथ ये इंटरेक्ट कर सकती है। तो दोस्तों इसके इंटरेक्शन में बात करें तो अगर कोई पहले थायाजाइड, डायूरेटिक्स, कैल्शियम फास्फेट्स वाली मेडिसिन यूज़ कर रहा हो तो उसमें उसका रिस्क बढ़ जाता है कि उसको हाइपरकैलेमिया हो सकता है, यानी कि उसके ब्लड में कैल्शियम का लेवल ज़्यादा हो सकता है। और उसके अलावा जो है अगर कोई पहले एंटीलेप्टिक ड्रग्स यूज़ कर रहा हो तो उस वक्त में जो है वो cholecalciferol का असर कम हो सकता है, उस वक्त में cholecalciferol ड्रग की मिकदार को बढ़ाने की ज़रूरत पड़ सकती है। इसके अलावा जो है अगर कोई एंटी ट्यूबरकुलोसिस मेडिसिन यूज़ कर रहा हो तो वो भी पहले अपने डॉक्टर से लाजमी कंसल्ट कर लें। अगर कोई कॉर्टिकोस्टेरॉइड वगैरह यूज़ कर रहा हो तो भी अपने डॉक्टर को लाजमी बता लें। ये कुछ इसके ड्रग इंटरेक्शन से। बात करते हैं इसकी प्राइस की कि मार्केट में किस कीमत से आपको मिलेगा। तो दोस्तों मार्केट से ये जो है आपको टू ट्वेंटी रुपीज़ पाकिस्तानी कीमत में मिल जाएगा। ये था जी एक छोटा सा ट्यूटोरियल indrop D injection का। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिएगा। हमारे चैनल naeem health care को सब्सक्राइब कर दें और साथ वाले बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर नई वीडियो की जो नोटिफिकेशन है आपको टाइम पे मिल सके। अब इजाज़त दीजिए अपने दोस्त नईम अहमद को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।